हम लोग भारत भूगोल से संबंधित टॉपिक भारत की नदियों के अपवाह तंत्र के बारे में व्यापम और पीएससी में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। आज उसी सीरीज़ में ही नेक्स्ट दूसरा नंबर इसमें वीडियो देखते हैं। पहला क्वेश्चन इसका सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय नदी में डॉल्फिन पाई जाती है? पहला है ए ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, गंगा या इंद्रावती। तो इसका सही आंसर मुझे कमेंट में बताइए दोस्तों। और इसका सही आंसर है सी नंबर। सी नंबर गंगा में गंगा में डॉल्फिन पाई जाती है। गंगा नदी में डॉल्फिन पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के निम्नलिखित नगर गंगा नदी के किनारे हैं। पहला हरिद्वार, पटना, लखनऊ, इलाहाबाद। तो इसका देखते हैं दोस्तों, हरि हरिद्वार है, पटना है और इलाहाबाद भी है, लेकिन जो लखनऊ है यह लखनऊ गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। यह गोमती नदी के किनारे बसा है। तो तीन नंबर नहीं होगा, बाकी सभी होंगे जिस ऑप्शन में होगा उसमें। तो एक, दो और चार, एक, दो और चार यहाँ पे सी नंबर पे है। इसका सही आंसर होगा सी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन भारत की सबसे लंबी नदी है? भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। ऑप्शन बी में कौन सी नदी सबसे लंबी है? ऑप्शन में यहाँ पे दिया हुआ है ताप्ती, महानदी, कावेरी और तुंगभद्रा। तो इन सभी में से देखते हैं हम लोग, तो जो ताप्ती की लंबाई है सात सौ चौबीस है ताप्ती की, और महानदी का है, महानदी की लंबाई है आठ सौ अंठावन, और कावेरी का देखते हैं तो कावेरी के लंबाई है आठ सौ पाँच किलोमीटर, और तुंगभद्रा का यह इनमें से कम है दोस्तों। तो यहाँ पे सबसे लंबी नदी होगी आठ सौ अंठावन वाला महानदी, बी नंबर। इसका सही आंसर होगा बी नंबर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी भारत की भारत की नदी एवं उसका उद्गम सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए है ताप्ती मुल्ताई पहाड़ी, बी है कावेरी ब्रह्मगिरी, और सी है सोन अमरकंटक, डी है कृष्णा नासिक।
तो इसका सही आंसर है दोस्तों डी नंबर, कृष्णा नदी महाबलेश्वर से निकलती है। कृष्णा नदी महाबलेश्वर नदी महाबलेश्वर से निकलती है। तो यहाँ ऑप्शन डी गलत है, बाकी सब सही है। ताप्ती नदी मुल्ताई पहाड़ी से निकलती है और कावेरी है ब्रह्मगिरी से, सोन है अमरकंटक और कृष्णा है महाबलेश्वर से। कृष्णा नदी का उद्गम, इसके बारे में डिटेल देखते हैं। कृष्णा नदी का उद्गम यहाँ पे देखते हैं महाबलेश्वर की पहाड़ी महाराष्ट्र से इसकी शुरुआत होती है और देखते हैं इसकी लंबाई 1400 किलोमीटर है। परियोजना इसमें एक है नागार्जुन परियोजना और अलमाटी, यहाँ पे दो परियोजना हम लोगों को देखने को मिलता है मुख्य रूप से। इसमें और भी परियोजनाएं हैं लेकिन मुख्य रूप से नागार्जुन और अलमाटी बांध कृष्णा नदी में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे 16 नंबर क्वेश्चन है, नदी के नाम और उद्गम स्थल इन दोनों को मिलान करना है। तो यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन में दिया हुआ है गोदावरी, कृष्णा, कावेरी और माह-, माही नदी। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो गोदावरी नदी है इसकी उद्गम हुआ है कहाँ से हुआ है दोस्तों? गोदावरी का, गोदावरी का हुआ है त्रयंबक पहाड़ी से और कृष्णा नदी का महाबलेश्वर से और कावेरी का है कुर्ग पहाड़ी से और माही नदी है मेहत झील से। तो इस प्रकार इसको यहाँ पे ऑप्शन में करेक्ट करते हैं तो इसका सही आंसर होगा डी नंबर। ए का दो, बी का चार और सी का है तीन और डी का फर्स्ट नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सतलज नदी का उद्गम स्थल है। सतलज नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? धौलाधार श्रेणी, पीर पंजाल श्रेणी, राकस ताल श्रेणी और काराकोरम। तो सतलज नदी का उद्गम स्थल है राकस ताल पर्वत, सी नंबर सही है। सतलज नदी का उद्गम स्थान राकस ताल, तिब्बत का पठार, यह शिपकिला दर्रे से भारत में प्रवेश करती है। तो यहाँ हमें दो चीज़ पता चल जाता है दोस्तों। एक तो पहला है राकस ताल पर्वत से इसकी शुरुआत होती है, मतलब उद्गम होती है, और दूसरा देखते हैं शिपकिला दर्रे से यह भारत में प्रवेश करती है सतलज नदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस स्थान से कावेरी नदी का उद्गम है? पहला है महाबलेश्वर, त्रयंबक पहाड़ी, अमरकंटक, ब्रह्मगिरी पहाड़ी या इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग देखे थे दोस्तों, जो कावेरी नदी है इसकी स्थापना बी नंबर ब्रह्मगिरी से, ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से हुआ है। चलिए इसके बारे में डिटेल देखते हैं। कावेरी नदी का उद्गम ब्रह्मगिरी पहाड़ी, लंबाई 805 किलोमीटर है। और परियोजना में देखते हैं शिव समुद्रम एवं मैटूर बांध परियोजना है कावेरी नदी में। और विशेष देखते हैं जो कावेरी नदी है दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है, जबकि दक्षिण की गंगा गोदावरी कह, कहते हैं। तो दक्षिण की गंगा गोदावरी है और दक्षिण भारत की गंगा कौन सी है? कावेरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है, अभी इसको डिस्कस कर लिया है, तो ए नंबर इसका कावेरी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा सिंधु नदी का उद्गम है? तो सिंधु नदी का उद्गम बी नंबर तिब्बत है। चलिए सिंधु नदी के बारे में डिटेल देखते हैं। सिंधु नदी का उद्गम तिब्बत के मानसरोवर झील से हुआ है और इसकी लंबाई है 2900 किलोमीटर है। भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी है सिंधु नदी और सहायक नदी में चिनाब नदी है। परियोजना देखते हैं, चूखा और नींबू बाज नींबू बाजू परियोजना, दो इसमें परियोजनाएं हैं, चूखा और नींबू बाजू परियोजना। यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो सिंधु नदी है, ये सिंधु नदी सब भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी है और ब्रह्मपुत्र नदी भारत से बहने वाली अपवाह तंत्र में सबसे लंबी, सबसे बड़ी नदी है ब्रह्मपुत्र नदी। और जो गंगा नदी है यह भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है। तो इस क्वेश्चन में इतनी सारी हमें जानकारी प्राप्त हो गई दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, तो सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है चिनाब नदी है, ऑप्शन बी नंबर। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे आगे का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर भी कर दीजिए। Thank you so much video देखने के लिए।